सो गाइज आज की वीडियो में हम नेक्स्ट वीक का trade plan जानेंगे और कौन से स्ट्राइक्स मैं ट्रेड कर रहा हूँ। और आपको जैसे पता होगा मेरा फेवरेट स्ट्रैटेजी Strangle है, तो मैं उसको कैसे ट्रेड करता हूँ आपको ये वीकली सीरीज में पता चलेगा। एंड बिना कुछ देरी के हम वीडियो शुरू करते हैं। सो गाइज पहले हमको एक ब्रॉडर व्यू लेना है और मैं एक डेली चार्ट से चालू करता हूँ। तो ये banknifty का डेली चार्ट है। I mainly trade in Bank Nifty and Nifty. तो ये वीक मैंने banknifty में ट्रेड लिया, इसलिए हम banknifty के बारे में जानेंगे। And we obviously can see a great up trend in place. और आपको कोई भी सेलिंग नहीं दिख रही होगी, स्पेशली फ्रॉम अक्टूबर अगर आप देख रहे हो तो आपको माइल्डली, बहुत माइल्ड सेलिंग दिखी होगी। यहाँ पर छोटी सी है ये एरिया में, यहाँ पर एक दो दिन की है एंड यहाँ पर एक है। और आपको रिसेंटली दिख रहा होगा कि थोड़ी सी मार्केट में थकावट दिख रही है, एज इन यहाँ पर एक डाउनफॉल आया एंड अप मूव बहुत अच्छा आया एंड अगेन एक डाउन मूव दिख रहा है। Within a matter of two to three weeks आपको फिर से एक डाउन मूव दिख रहा है। So this is what we have analysed on the daily charts. अभी हमको क्या देखना है दूसरा गाइस कि डेली चार्ट्स पर आप देखोगे तो एवरी डे सेलिंग आ रही है एंड ऑलमोस्ट सिक्स डेज से आप देख सकते हो banknifty ने नेगेटिव क्लोजिंग दी है। एवरी डे आपको रेड कैंडल दिख रहा है। सो, मेरा एक्सपेक्टेशन क्या है कि banknifty को अगर नीचे जाना है तो डेफिनेटली जा सकता है एंड डेफिनेटली ऊपर भी जा सकता है, बट मेरा व्यू ये है कि थोड़ा सा अपमूव तो आना ही है, because seven eight days, nine days, ten days नीचे नहीं जा सकता मार्केट, जा तो सकता है बट मोस्ट प्रोबेबली नहीं जाएगा एंड हम प्रोबेबिलिटीज़ पे खेलने वाले हैं। सो, हमको रेंज ऐसा बनाना है कि हमको बिल्कुल फ़र्क नहीं पड़े, मार्केट बहुत वाइलेंटली अगर मूव भी करता है तो हमको बिल्कुल फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए। सो, हमारा व्यू ये है कि सिक्स डेज से कंटिन्यूस सेलिंग आ रही है, so I am expecting a pause in selling. और अगर सेलिंग आती भी है तो मैं हैवी सेलिंग एक्सपेक्ट नहीं कर रहा। मेरा कहने का मतलब ये है कि I am not expecting कि थर्टी फोर थाउजेंड या थर्टी थ्री थाउजेंड दो तीन दिन में ही आ जाएगा। अगर सेलिंग आती भी है तो I am expecting बहुत स्लो सेलिंग आएगी एंड एक अपमूव तो आना ही है, एक या दो एटलीस्ट ग्रीन कैंडल्स हम लोग को देखने को मिलना चाहिए। सो, ये हो गया डेली चार्ट्स पर व्यू। और आपको ये भी दिख रहा होगा कि banknifty ने रिसेंटली सपोर्ट को ब्रेक किया है। सो, हम किस सपोर्ट की बात कर रहे हैं, here you can see हम एक जोन बना देंगे इसको। सो here आपको दिख रहा है कि banknifty ने इसको ट्वेंटी सेकेंड फेब को ये ब्रेक किया था। आज एक रीटेस्ट मिला banknifty को एंड वहाँ से फिर से पलटने की कोशिश कर रहा है। सो सिंपली गाइस हमको ये देखना है कि banknifty अभी कहाँ जा सकता है on hourly charts. So also guys I use E M A high of fifty and E M A low of fifty. तो आपको यहाँ पर दिख रहा होगा फिफ्टी पीरियड का हाई एंड फिफ्टी पीरियड का लो मैं यूज़ करता हूँ, क्योंकि for me it works beautifully. और आपको दिख रहा होगा कि जब भी एक अच्छी ट्रेंड आती है उस पर सपोर्ट लेने की कोशिश करता है मार्केट। सो यहाँ पर आपको दिख रहा है कि अच्छी सी एक ट्रेंड आई थी एंड यहाँ पर कंसोलिडेशन होके इस एरिया में आपको दिख रहा है छोटा सा सपोर्ट लिया। एग्जैक्टली आपको कभी भी नहीं मिलेगा, बट आपको एक एरिया मिल जाएगी। सो फिफ्टी ई एम ए पे बहुत बार मार्केट सपोर्ट लेता है, तो इसलिए मैंने एक बैंड ही बना दिया इसको, higher level and lower level मिलेगा आपको, ये बैंड मिल गया, राइट। यहाँ पर आपको दिख रहा है कि banknifty ने रेजिस्टेंस लेके अभी नीचे आने की कोशिश कर रहा है। सो मेरा अजम्पशन ये है कि थर्टी एट थाउजेंड जो इस स्विंग का हाई है ये एटलीस्ट नेक्स्ट वीक के लिए नहीं आएगा। सो नेक्स्ट वीक से मेरा कहने का मतलब ये है कि नेक्स्ट थ्री या फोर डेज में नहीं आएगा and that will be sufficient for us to trade, right. तो हम क्या करने वाले गाइस, एवरी मैं ट्यूसडे या वेडनेसडे को ट्रेड लेता हूँ, बट मैं नेक्स्ट वीक के ऑप्शन में लेता हूँ। So I don't take in current week expiry. So जैसे आज ट्वेंटी थर्ड फेब्रुअरी चल रही है तो मैं ट्वेंटी फिफ्थ फेब में नहीं लूँगा, मैं प्रेफर करूँगा फोर्थ मार्च की एक्सपायरी में ट्रेड लेने को। एंड हमको मिल गया अपर स्ट्राइक जो है थर्टी एट थाउजेंड का, एंड लोअर स्ट्राइक अगर आप बोलोगे तो मैं कौन सा स्ट्राइक चूज करूंगा, मैं प्रेफर करूंगा एक सपोर्ट एरिया के बाजू में स्ट्राइक बेचने के लिए। सो, आपको दिख रहा है यहाँ पर अराउंड ये लेवल पे सपोर्ट आपको दिख रहा होगा बहुत अच्छा वाला। banknifty ने यहाँ पर रेजिस्टेंस लिया था, यहाँ से फिर से रेजिस्टेंस लिया एंड बजट के दिन ये अच्छा सा ब्रेकआउट आया था। सो, ये एरिया हम मान सकते हैं कि एक सपोर्ट जैसे काम करेगा banknifty के लिए। सो सिंपली थर्टी टू फाइव हंड्रेड मेरा मानना यह है कि सपोर्ट बहुत अच्छा होगा। And what we'll do is simply draw line over there. तो थर्टी टू फाइव हंड्रेड पर एक लाइन ड्रॉ कर देंगे एंड थर्टी एट थाउजेंड पर भी ड्रॉ कर लेंगे। We'll just change the coordinates to five hundred and thirty eight thousand पर भी एक रेंज ड्रॉ कर लेंगे। So thirty eight thousand and thirty two five hundred is our expectation, right. तो अभी हम क्या करेंगे, we'll go on Opstra now and let's see कि हमारा व्यू ये कैसे हम कैपिटलाइज कर सकते हैं। So let's go to Opstra. Your strategy builder में हम चूज करेंगे banknifty में, because banknifty का ट्रेड मैंने लिया है एंड हमारा अपर रेंज था थर्टी एट थाउजेंड का call option. So let's see that thirty eight thousand call option, fourth March की एक्सपायरी है remember, and we will be selling the option. Thirty eight thousand का कॉल ऑप्शन हमने सेल किया and now we'll choose thirty two five hundred put option. Now let's see how is that panning out for us. और ये आपको दिख रहा है एक अच्छा सा रेंज है हमारे पास, अराउंड थर्टी टू फोर हंड्रेड से लेके थर्टी एट वन हंड्रेड तक हमारा रेंज है। हमने प्रीमियम अप्रॉक्सीमेटली कलेक्ट किया है नाइन्टी रुपीज़ का, बट मैंने पर्सनली ट्रेड मिड डे में लिया था, सो अप्रॉक्सीमेटली मेरे को हंड्रेड या हंड्रेड एंड टेन का प्रीमियम मिला था, जो एंड ऑफ द डे तक थोड़ा सा डीके हो गया। अगर आपको और भी अपडेट्स चाहिए, लाइव अपडेट्स चाहिए, make sure you join my Telegram channel, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा, या तो आप TELEGRAM में जाके Manek Agicha भी सर्च कर सकते हो, आपको वहाँ पर भी मेरा चैनल मिल जाएगा जिसपे मैं लाइव अपडेट्स दे दे रहता हूँ मेरे ट्रेड्स की। So coming back to the video, आपको ये अच्छा दिख रहा है, प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट हमको दिख रहा है नाइन्टी टू परसेंट का। हम इसको फोर्थ मार्च तक नहीं होल्ड करने वाले। What we will simply do is Wednesday और थर्सडे को आपको पता रहेगा गाइस कि डीके काफ़ी अच्छा आता है, तो हम मेनली होल्ड करेंगे इसको टुमारो एंड डे आफ्टर, और हम देखेंगे कि ये ट्रेड कैसे कर रहा है। एंड if हमारा व्यू राइट जाता है तो हमको अच्छा खासा डीके मिल जाना चाहिए। I am expecting thirty to forty points at least इसमें हम कलेक्ट कर सकते हैं, और एडजस्टमेंट की ज़रूरत कभी पड़ेगी गाइज, अभी इसके बारे में जानते हैं। So let's go back to the charts, और now we'll see कि एडजस्टमेंट अगर हमें करना पड़ेगा तो हमें कभी करना पड़ेगा।
सो, इसके लिए आपको थोड़ा सा एक्स्ट्रा व्यू लेना पड़ेगा, थोड़ा सा फर्दर रिफाइन करना पड़ेगा हमको व्यू। सो अगेन गाइस, अभी हमारा एक्सपेक्टेशन क्या था कि banknifty का यहाँ पर रेजिस्टेंस है 36,000 का, एक अच्छा सा कॉल बिल्डअप भी होगा। So call writers will try to resist this area. 36,000 एक राउंड नंबर है, इसलिए गाइज मैं ये बोल रहा हूँ। सो 36,000 पे आपको डेफिनेटली एक रेजिस्टेंस देखने को मिलेगा। ऑल्सो आपको ये भी दिख रहा होगा कि 50 EMA का भी रेजिस्टेंस है, एज वेल एज यहाँ पर इस एरिया में भी रेजिस्टेंस है, तो काफ़ी अच्छे रेजिस्टेंसेज है 36,000 पे। एंड लेट्स से 36,000 दो या तीन दिनों में इसको टेक आउट कर लेता है banknifty, तो हमको एडजस्ट करनी पड़ेगी पुट साइड को। Simply what we'll do is 32,500 को हम धीरे धीरे शिफ्ट अप करते जाएंगे। सो 33,000 पे हम डाल सकते हैं, क्योंकि आपको ये भी दिख रहा होगा कि यहाँ पर भी एक अच्छा गैप का सपोर्ट है। और लेट्स से banknifty नीचे आएगा भी तो आपको एक ये गैप जो है उसमें आपको अच्छा सा सपोर्ट मिल सकता है। सो 33,000 हम चूज़ करेंगे जो गैप के जस्ट नीचे है, एंड वहाँ पर भी सपोर्ट ले सकता है banknifty. So just in case अगर banknifty वहाँ पर गैप डाउन हो जाता है या कुछ भी मेजर सेलिंग आ जाती है, we can try to hold it अगर हमारा लॉस लिमिट ब्रीच नहीं होता है तो। एंड लेट्स से कि गाइज नीचे जाने लग जाता है अभी, सो हमारा नेक्स्ट सपोर्ट आपको दिख रहा होगा, जो माइनर सा सपोर्ट है आपको अराउंड दिस लेवल दिख रहा होगा, राइट। सो 34,300 अगर ब्रेक होता है तो we will have to adjust the call side, और स्लोली स्लोली हम कॉल साइड को नीचे लेके आ सकते हैं। सो 500 पॉइंट्स नीचे अगर लेके आएंगे सो 37,500 हो जाएगा approximately, which is just near the swing high as well, तो ये भी एक्सेप्टेबल है। So guys as per me इसमें पोजीशन साइज होनी चाहिए 2.5 लैक्स पर लॉट। सो अगर आपके पास 5 लैक्स है, आई वुड प्रेफर दो लॉट से ज़्यादा नहीं करना चाहिए। एंड अगर आपके पास 2.5 लैक्स ही है, so I would prefer 1 lot ही ट्रेड करना आइडियल है उसमें, क्योंकि जब भी एक बड़ा सा ट्रेंड आ जाएगा, लेट्स से बजट डे पे अगर आप फंस जाते थे, you can get out with a minor loss, क्योंकि हमको लॉस देखना है ओवरऑल कैपिटल साइज पे, और हमको ये चिंता करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि यार हमारा 5% या 10% का लॉस हो गया। एंड लेट्स से कि एक मेजर बैड न्यूज़ आता है या गुड न्यूज़ आता है और बहुत बड़ा गैप आ जाता है, तो उसमें भी हम प्रोटेक्टेड रहेंगे और हमको टेंशन लेने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं पड़ेगी, because our position size is in control. तो हमको trade plan क्या मिला है गाइज कि यहाँ पर 36,000 पे रेजिस्टेंस है, 34,500 अप्रॉक्सीमेटली आप बोल सकते हो सपोर्ट है यहाँ पर, एंड उसके नीचे अगर मार्केट जाता है तभी ही हम एडजस्टमेंट का सोचेंगे, उसके बीच में हम एडजस्टमेंट का बिल्कुल भी नहीं सोचेंगे। So that's why we have sold 32,500। Why? Because यहाँ पर आपको एक डिसेंट सपोर्ट दिख रहा होगा, एंड अपर साइड में हमने 38,000 का कॉल ऑप्शन सेल किया है। वाई? सिंपली बिकॉज यहाँ पर मार्केट ने इस पॉइंट से रिवर्स किया है, मतलब यहाँ से कोई तो सेलिंग आई थी मार्केट में, किसी ने तो सेलिंग शुरू की थी, जो भी बोलो आप, रिटेलर्स बोलो, डी आई आई एस बोलो, एफ आई आई एस बोलो, यहाँ से मार्केट पलटा था। तो ये पीवट पॉइंट भी बोल सकते हैं, क्योंकि यहाँ से मार्केट पीवट होके नीचे की तरफ आने लग गया।
So that's why I have sold 38,000 call option and 32,500 put option. So ये हमारा एक्सपेक्टेशन है banknifty के लिए फॉर द कमिंग वीक। और जब भी मुझे थर्टी टू फोर्टी पॉइंट्स का मिल जाएगा प्रॉफिट, मैं प्रेफर करूंगा एग्जिट करने के लिए। एंड लेट्स से फिर भी अगर सेंटर में ही है, हमें थर्टी टू फोर्टी पॉइंट्स का प्रॉफिट मिल रहा है and banknifty is still in centre, तो मैं होल्ड करने का फिर भी सोचूंगा। Otherwise I will prefer exiting with a profit. And अगर आपको कोई भी लाइव ट्रेड्स के अपडेट्स चाहिए, make sure you join my Telegram channel. अगर आपको वीडियो पसंद आया, make sure to like the video ताकि मैं और भी ऐसे वीडियोस बना पाऊँ। It will also help the channel grow. So guys, मैं आपको मिलता हूँ अगले वीडियो में। Bye bye.